10 माई 1857 जगह मेरट 10 माई 1857 का मेरट च्छावनी में सिपाहियों का विद्रोह भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम की शुरुआत का प्रतीक था मेरट के विद्रोह की शुरुआत करने के बाद भारत्य सिपाही दिल्ली की करफ कूच कर गए और 11 मई 1857 को सिपाहियों ने दिल्ली पर कबजा करने का अभियान शुरू कर दिया कमपनी के राजनेतिक एजेंट साइमन फ्रेजर समेट सैंक्रो अंग्रेज इस अभियान में मारे गए सरकारी दफ्तरों पर या तो सिपाहियों ने कबजा कर लिया या उन्हें नश्ट कर दिया इस तरह सत्ता के केंडर और प्रतीक के रूप में दिल्ली पर कबजे के साथ 1857 की प्रथम स्वतंत्रता संग्राम की शुरूआत हो गई दिल्ली पर अधिकार करने के बाद सिपाहियों ने मुगल बादशाह बहादुर शाह को दिल्ली का समराट घोशित कर दिया उनके नाम पर सिक्के ढाले जाने लगे और उन्हीं के नाम पर आदेश भी जारी किये जाने लगे अंग्रेजों का जो प्रतिरोथ है वो तो भारत में उस दिन से शुरू हो गया था जिस दिन से भारत के अंदर उन्होंने अपना वर्चत उस्तापित केरने की कोशिश की थी चाहे वो सन्यासी फखीर विद्रो बंगाल में 1770 से है और 1857 तक आते आते करीबं 200 ऐसे विद्रो है जो जगे जगे पे अंग्रेजों का प्रतिरूत किया गया और 1857 जो है वो एक परिनीती थी ऐसे विद्रो हो की जो एक साथ बरके पूरे राश्ट्री इस तरके उपर उबर पर करके आई मेरट और दिल्ली पर कबजे के बाद पूरे उत्तर भारत पश्चिमी भारत और मध्य भारत के कुछ इलाकों में तो सिपाहियों और नाग्रेकों के बीच अंग्रेजों के खिलाफ विद्रो की तेज लहर चल पड़ी इस लड़ाई के दौरान कंपनी के करीब धाई लाक सैनिकों में से आधे सिपाहियों ने अपनी अपनी रेजिमेंटों को छोड़ दिया और सेना के आदेश को मानने से साफ इनकार कर दिया दिल्ली पर कबजे के करीब एक महीने के भीतर ही ये आंदोलन, कानपुर, लखनव, इलाहबाद, बरेली, जगदीशपुर, जहांसी और बिहार समेट देश के अनेक इलाकों में फैल गया पूरा देश अंग्रेजों के खिलाब आक्रोश से भर उठा था बिटिश हकूमत के शोशन और जात्यों से पूरे देश की जनता परिशान थी और यही वज़े थी कि पूरे देश की जनता इस लड़ाई में शामिल हो गई अगले एक साल तक देश में बिटिश हकूमत एक तरह से गायब रही इसका विस्तार पेशावार से ले करके और असाम में तिब्रुवड तक था नीचे करनाचक में बेलगाउं तक था महराष्ट्रा में शोलापूर, शोरापूर, औरंगाबाद, गुजरात में पंच महल, उडिसा, धाका, चिठगॉंक और पूरा आवाद, मंद्रप्रदेश, राजिस्तान के इलाके तो बहुत है पूरे भारत का जो है, भारत पूरे में विस्तित था इसका जो शेतर था विरोत का दलसल 1857 की क्रांती ब्रिटिश शाशन की सालों से चली आ रही दमनकारी और अन्याय पूर्ण नीतियों के खलाफ शुरू हुई थी 1857 की क्रांती के प्रमुख राजनेतिक कारणों में से एक थी गोध निशेद प्रथा या हडप नीती ये अंग्रेजों के विस्तारवादी नीती थी जो ब्रिटिश भारत के गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी के दिमाग के उपज थी इसके साथ ही भारी टैक्स और राजस्व संग्रहन के कड़े नियमों के चलते किसान और जमिदार वर्गों में असंतोश था साथ ही भारत में तेजी से पैर पसार्ती पश्च्यमी सभ्यता को लेकर समाज के बड़े वर्ग में आक्रोश था इन सब के अलावा एक बड़ी वजह थी भारतिय सेनिकों और ब्रिटिश सेनिकों के बीच होने वाला भेदभाव और सेनिक शावनियों में भारतिय सेनिकों का शोषण 1857 के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के ततकालिक कारणों में से एक कारण इस बात की चर्चा भी थी क्या 1853 की राइफल के कार्तूस की खोल पर सुर और गाय की चर भी लगी हुई है ये हिंदू और मुसलिम दोनों धर्मों के लोगों की भावनाओं को ठेस पहुचा रही थी ये राइफल ने 1853 के राइफल के जखीरे का हिस्सा थी इस कार्तूस के इस्तमाल पर जोर देने के विरोध में माच 1857 में बैरकपुर छावनी के 34 वे नेटिव इंफैंट्री के जवान मंगल पांडे ने अपने सार्जेंट मेजर पर गोली चला दी इसके बाद अंग्रेजों ने इस रेजिमिंट को ही भंक कर दिया वही 9 माई को मेरट में सैनिकों ने नई राइफल इस्तमाल करने से इंकार कर दिया तो उन्हें 9 साल जेल की सजा सुनाई गई अंग्र भारत के किसानों को मुमीहीन बनाया गया उनके उपर रफीम की खेती नील की खेती दोपी गई ला करके भारत के जो जुला थे उनको तबा किया गया राजाओं की सेनाओं को तबा किया गया उसेनिक क्या करें कहा जाएं उसके अलावा लोहार का जो काम था किसेनिकों के ल जो विक्ति थे उन तक उप्रहवित कर रहे थे और इसलिए सारे मिल करके लड़े हैं पूरेज के अधर हाला कि अंग्रेजों ने अपनी पूरी ताकत और सेना के दम पर भारत के इस प्रथम स्वतंत्रता संग्राम को दबा दिया लेकिन इस लड़ाई ने ये तै कर दिया कि अब अंग्रेज भारत पर सद्यों तक शासन नहीं कर पाएंगे इस क्रांती ने भारत में ब्रिटिश शासन की नीव हिला दी जिस संग्राम ने पूरे देश के जन्मानस को जगजोर कर रख दिया देश के इन वीर सपूतों ने अंग्रेजों के खिलाफ सबसे पहले आवाज उठाई और उनके अन्यायकून नीतियों का खुलकर विरोध भी किया जिसमें आम जन्ता ने भी अपना सहयोग दिया आई ये इतिहास के गौरपून पलों को याद करते हैं जब मात्र भूमी के लिए 1857 के नायकों ने अंग्रेजों को वो टक कर दी कि ये आजादी की पहली लडाई बन गई आजादी की पहली लडाई जब अंग्रेजों को हिंदुस्तान की सरहदों से हमीशा के लिए ख़ड़ने के लिए देश के वीरों और विरांगनाओं ने हाथों में तलवार थाम ली एक साथ उत्तर भारत और मध्य भारत के मुठी भर क्रांती कारियों ने अंग्रेजों के खिलाफ बिगुल्पूख दिया था क्रांती कारियों ने मुगल बाजशाह बहादुर शाह जफर के निक्रितों में क्रांती का संचालन किया और ठान लिया कि दिल्ली की गद्धी पर हिंदुस्तान के शेहन शाह बहादुर शाह काबिज होंगे मुगल बाजशाह सत्ता से बेदखल और बेहत कमसोर हो चुके थे लेकिन इस क्रांती को अपना समर्थन देकर वो इस लड़ाई के प्रतीक बन गए आंदोलन को बड़ी ताकत मिली थी रानी लक्ष्मीबाई जैसी विरांगना से 1803 में गंगाधर राओ की मृत्यूं के बार जैसी को अंग्रेजी राज्य में मिला लिया गया था और रानी को पेंशन दी गई रानी लक्ष्मीबाई ने इसका विरोध किया और नारा दिया कि मैं अपनी जैसी हर्गिज नहीं दूँगी मार्ज 1858 में होग रोज ने जैसी पर आक्रमन किया तब रानी ने द्रहता पूर्वक अंग्रेजों का मुकाबला किया रानी लक्ष्मीबाई के युद्ध कौशल के अंग्रेज भी कायल हो गये थे 17 जून 1858 नीस्वी को अंग्रेजों से युद्ध करते हुए रानी ने वीरगती प्राप्त की लेकिन हर मोजे पर उन्होंने अंग्रेजों के दांत खटे कर दिये थे देखिए नायक तो बहुत थे और उनके थियास में नायकों के नाम आ भी जाते है कि उसमें मान लीजे नाना साहब थे, कात्या टोपे थे, अजिमुल्ला थे, रानी जहासी थी, अवंती बाई थी, अजीजन बाई थी इस्त्रियों के ऐसे ऐसे नाम आते हैं इसके अंदर अब जैसे और ये बड़े नेता है आप देखें मेरट में शामली में, आशा गुजर है, मामकौर है, मुजफ्रनगर के इलाके के अंदर, चुन इस्त्री गाउं से इस्त्री आउबर करके आई हैं इसके अंदर 1857 के आंदोलन में मजबूत दिवार बनकर खड़े थे नाना साहब, जो कानपूर में विद्रोह का संचालन कर रहे थे वो अंतिम पेशवा बाजीरा द्वितिय के दत्तक पुत्र थे अंग्रेजों ने नाना साहब का पेंशन भी बंद कर दिया था मंगल पांडे ने मेरट में सैनिकों के खिलाफ आवाज बुलंद कर दी थी मेरट में विद्रोह आरम हुआ तो उसके बाद नाना साहब ने कानपूर पर अभिकार कर स्वेम को पेशवा घोशित कर दिया उन्होंने मुगल बादशाह बहादूर शाह को भारत का समराथ और खुद को उसका गवर्नर घोशित किया था हार कर नाना साहब नेपाल के जंगलों में छुप गए और आज तक को ही नहीं जानता कि उसके बाद वो कहा गए अंग्रेजों को सबसे जादा परिशान किया तात्या टोपे और अजिमुला ने आंदोलन के विफल होने के बाद 1869 में आज ही के दिन तात्या टोपे को फांसी की सजा दी गई लेकिन दोनों ने मिलकर नाना साहब के नेत्रित्व में अंग्रेजों से कई युद्ध किये और लोगों को आजादी के महत्व के बारे में समझाया मैं तो कहूंगा एक तात्या टोपे बहुत बड़े निल्टरी स्टेडेजिस्ट हैं इस पूरे उसके अंदर और अंगिनित नाम है इसके और मैं तो मादता हूँ कि हर विफ्टी इस समय नायक बन गया था अंग्रेजों के किला वही अवध क्रांतिकारियों का एक प्रमुख केंडर बन चुका था और अवध के क्रांति का संचालन बेगम हजरत महल ने किया बेगम ने अवद के जमिदारों, किसानों, सिपाहियों की सहायता से अंग्रेजों को अनेक स्थानों पर हराया और अंग्रेजों को लखनव की रेजिडेंसी में शरन लेने के लिए मजबूर कर दिया उधर बिहार में जगदीशपुर के जमिदार बाबू कुवर सिंग ने मूर्चा समहाला था दानपुर में विरोध कर रहे कुछ क्रांतिकारियों ने आरा पहुचकर कुवर सिंग से विद्रोग का दाइत्व समहालने को कहा नाना साहब के साथ मिलकर उन्होंने अवध और मध्य भारत में भी युद्ध किया और जगदीशपुर आरा में अंग्रेजों को हरा दिया 23 अपरेल 1858 में जगदीशपुर में उनकी मृत्यू हो गई इलाहबाद में कमान सम्हाले हुए थे मौलवी लियाकत अली और पैजबाद में मौलवी अहमद दुल्ला ने अंग्रेजों के विरोध में लोगों को एकत्रिक किया देखिया अंग्रेजों ने तो इसको दबाने के लिए कोई कसर नहीं चोई लोगों को तोप के मूँ से लगा के गुलों से उड़ाया गया गाओं के गाओं जो है उनका नाम मिठा दिया गया नक्षे के उपर से उनको जलाया गया मारा गया आज भी ऐसे ऐसे गाओं मौजूद है जहां पे वो पेड़ हैं जिनकी लोग पुजा करते हैं मुझफर नगर में बागपत की तरफ जिनके अंदर 50-50 इस्त्रियों को जो धर्मों के लोग और नेता अंग्रेजी हकूमत के खिलाब खड़े थे फरुखाबाद में तुफजल हसन खान और बिजनौर के मुहम्मद खान ने अपने इलाके में मोर्चा सम्हाला तो मुरादाबाद के अब्दुलली खान बरेली के खान बहादुर खान ने भी आंदोल जो लौ की तरह तब तक जलता रहा जब तक भारत आजाद नहीं हुआ बिरो रिपोर्ट राजे सभाचीरी 1857 का संग्राम मेरट में सैन कर्मियों की बगावत से शुरू हुआ लेकिन जल्द ही ये व्यापक होते गया इसे ब्रिटिश शासन को कमभीर चुनौती मिली हालंकि ब्रिटिश शासन इसे दवानी में सभल रहा लेकिन ये एक ऐसी लोगप्रिय ग्रांती थी जिसमें भारत के हर वर्ग की सहभागिता थी यही वज़ा है कि इसे भारतिय सुतंतरता का पहला संग्राम कहा जाता है बाद में आजादी की अंदूलन पर इस सुतंतरता संग्राम का गहरा प्रभाव पड़ा इस संग्राम के बाद ब्रिटिश हुकूमत जिन नीतियों पर आगे बढ़ी उससे ब्रिटिश शासन के प्रती लोगों में ग्रणा बढ़ती गई इससे आगे चलकर भारती राश्ट्रिय आंदोलन का चन्व हुआ 1857 के विद्रोहों को गई नाम से जाना जाता है लेकिन दरसल अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ ये भारत का पहला स्वतंतरता संग्राम था 1857 का संग्राम ब्रिटिश शासन के खिलाफ एक बड़ी और महत्पून खटना थी उस वक्त किसी को नहीं मालूम था कि इस संग्राम से जो चिंगारी धीरे धीरे भारत में पहलने लगी थी वो अंग्रेजी हुकूमत को भारत से खदेने के लिहाज से काफी महत्पून थाबित होगी भले ही 1857 के बीच खरीब 90 साल का फासला रहा लिकिन इस संग्राम ने आजादी की आंदोलन की नीव रख दी इसके बाद पूरे भारत में अंग्रेजी शासन के खिलाफ एक लहर पैदा होने लगी अंग्रेजी हुकूमत ने 1857 के संग्राम को पुचलने के लिए जिस तरह की निरदाईता दिखाई उससे लोगों के बीच मिटिश शासन की वास्तविक मंचा जाहिर होने लगी लोगों में संदेश गया कि अंग्रेज किसी भी तरह से भारत पर शासन करना चाहते हैं हम कह सकते हैं कि 1857 के संग्राम से बाद के आजादी के आंदोलनों को प्रेंडना मिली इसने बाद के आंदोलनों को एक नई ताका दे जिस विद्रो को अग्रेज कहते हैं कि उन्होंने दबा दिया मैं उसकी व्याक्या इस तरीके से करता हूँ कि ये आग तब जरूर गई थी लेकिन बुझान नहीं पाये थे और इस आग ने एक चिंगारी का रूप ले लिया था और इसी चिंगारी ने जाकर के आगे भारती राष्ट्रिय आंदोलन को जो प्रभावित किया कि द्विविन विचारदार आये उसमें से निकल के आई करांतिकारी निकल के आए जन आंदोलन निकल के आए और ये देखिए इसका तो इतना प्रभाव है कि सावरकर ने पूरी इसके उपर किताब लिखी 1857 के उपर सुद्धा संग्राम बढ़ाते हुए और वो भारत के क्रांतिकारियों के लिए एक ग्रंथ बन गया पूरा का पूरा 1857 के संग्राम का भारतिय राष्ट्रिय आंदोलन पर गहरा प्रभाव बढ़ा इस संग्राम से पहले अंग्रेजों और भारतियों का एक दूसरे के प्रती व्यवहार जादा उक्रता वाला नहीं था लेकिन 1857 के अग्रेदर ने इस मनोवरती को एक दम बदल दिया वित्रों का दमन बहुत अधिक गठोरता और नरदाइता के साथ किया गया था जिसे भूलना भारतियों के लिए असंभाव था भारतिया और अंग्रेजों के बीच एक गहरी खाई बन गई अंग्रेजों ने फूट डालो और शासंकरों की नीती को बनाया और होने शासन और सिना के पुनर गठन का अधार धर्म और जाती को बनाया अंग्रेजों के इस खदम से हिंदू मुसल्मानों के बीच ही दूरि जाती में कनवर्ट कर दिया, लोवर कास्ट बोलते हैं उनको अपने सारे रिकॉर्ड्स के अंदर, कुमहार थे, मानी थे, नाई थे, लोहार थे, ये कभी जाती नहीं थे, ये परंपरगत समुदाय थे, जो अपना पेशगात करते थे, इन्हों ने उनको उस तरीके से बदल और दुर्भाक के ये रहा, कि हमारे इतियासकारों ने इन चीजों को सबजने की जगे है, केवल ये मान लिया कि साबंतवादी विद्रो था और वो था और उसको हमने जाचने की कोशिश नहीं की, कि इसका क्या है, और जो अगरे जो ने नीतिया अपना ही पिर इसके बाद उस नीतियों के विरोध में फिर और जो है, राष्ट्री आंदोलन खड़ा होता है, फूरा उट करके। ब्रिटिश सामराकी की हातों में चली गए, भारत के गवर्नर जनरल को वैसराय कहा जाने लगा, भारत सचिव के साथ 15 सदसी भारत परिशत की स्थाप नटी गए। की अंगरेजों को भारत से निकलना पड़ा। इन हुआ है प्य हो रिल्ड Taxis दो प्याख झाल झाल